अगले साल उत्तर प्रदेश में होने वाले विधान सभाच्छनाव के लिए भारती जनता पार्टी ने तैयारियां शुरू कर दी हैं और लोगों का विश्वास जीत कर प्रचंड जीत के इरादे से जन विश्वास यात्रा शुरू की गई हैं बिजेपी के जन विश्वास यात्रा जब मंगलवार को हात्रस के साधा बात पहुँची जहाँ यूपी के उर्जा मंत्री श्रीकान शर्मा ने विजली आपूर्ती को लेकर अजीबो गरीब बयान दिया उत्तरप्रदेश के उर्जा मंत्री श्रीकान शर्मा ने कहा 24 घंटे बिजली चाहो तो राधे राधे बोलो बिना व्यवधान के बिजली चाहो तो राधे राधे बोलो जितनी जोर से बोलोगे उतना ही अधिक करेंट आएगा और जो राधे राधे नहीं बोलेगा उसकी बि इसके साथ ही उन्होंने कहा बीजेपी ने सबको मुफ्त राशन देने का काम किया और बेहन बेटियों की सुरक्षा दी इसके अलावा धारत 370 हटाई और आयवध्या में राम मंदिर निर्मान का रासा प्रशस्त किया योगी सरकार के मंत्री ने कहा पिछले चुनाओं की तरह इस बार के चुनाओं में भी हर घर में कमल खिलाना है और आपको पिछले रिकॉर्ड तोड़ कर दिखाना है सरकार ने हर वर्ग के लिए काम करके दिखाया है एटा के सांसद राजवीर सिंग उर राजू भाईया ने चाहिए ब्यूरो रिपोर्ट आज की खबर